देखो इन्हें ये है ओस की बूंदें, पत्तों की गोद में आसमां से कूदे, अंगड़ाई ले फिर करवट बदल के, नाजुक सी मोती हंस दे फिसल के, खो न जाए ये तारे ज़मीं पर।
ज़्यादातर लोग संगीत को मनोरंजन का साधन मानते हैं, लेकिन संगीत एक ऐसी दवा है जो बड़े-बड़े गम को भुला दे, मरीजों में एक नई ऊर्जा और नया उत्साह भर दे। और इसी काम को बखूबी कर रहे हैं जाने माने संगीत के जादूगर Shankar Mahadevan जी, जो इस वक्त मेरे साथ हैं। सर, जो आपका ये इसमें निर्वाणा dil ka langar, ये जो प्रोजेक्ट है, ये जो मुहिम है, ये क्या है और कैसे शुरू हुई है और बहुत सारे मरीजों को और बहुत सारे ऐसे लोगों को जो अकेलेपन की ज़िंदगी जी रहे हैं और उनमें एक नई ऊर्जा, नया उत्साह ये भर रहे हैं, ये पूरा प्रोजेक्ट क्या है?
SMA निर्वाणा यानी Shankar Mahadevan अकेडमीज निर्वाणा एक प्रोग्राम शुरू किया, जहां पर आ, ऐसे बहुत लोग हैं राजेश जी जो इतना बीमार हैं और सिर्फ बैठे हैं इस धरती से एग्जिट होने के लिए, उनका कोई इलाज नहीं है, पैलिएटिव केयर में बैठे हैं, ओल्ड एज होम्स में बैठे हैं। लोनलीनेस मतलब अकेलापन जिसे कहते हैं, वो सबसे बड़ा एक बीमारी है। मतलब आप हम मतलब आप आप देखेंगे बुजुर्ग लोग सिर्फ बैठे इतना लोनली हैं, इतना अकेले हैं कि हम लोग सोच नहीं सकते। Only when we think about it समझते हैं ये कितना बड़ा एक कंडीशन है। तो लोनली पीपल है, कैंसर पेशेंट्स है, एड्स, इन लोग के लिए हमने थोड़ा थोड़ा परफॉर्मेंस शुरू किया। जैसे ये ऑनलाइन हम लोग क्या करते हैं कि समझो आपका एक आप आपका एक वृद्धाश्रम है शायद, जहाँ पर समझो पचास पेशेंट्स है, सौ पेशेंट्स है, जो सिर्फ पूरे दिन खाली पड़े रहते हैं और मौत का इंतज़ार कर रहे हैं। मतलब मैं थोड़ा सा आ, ये हो रहा हूँ, I I may be arrogant in my words, लेकिन सच्चाई यही है, उनके पास कोई इलाज नहीं है। तो उनको अगर हम थोड़ा सा एक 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 घंटे की, एक घंटा डेढ़ घंटे की जो खुशी है अगर हम दे सकें तो मेरे ख्याल से संगीत का मकसद बड़ा हो जाता है you know तो हमारे जो, हमारे पास सौ से भी ज़्यादा टीचर्स हैं और हज़ारों स्टूडेंट्स हैं और मैं भी हूँ। तो हम लोग जब जब मौका मिलता है, हम लोगों ने डिसाइड किया कि कोई भी वृद्धाश्रम हो, कोई भी टर्मिनली इल पेशेंट्स का जो सेंटर हो, कोई भी अस्पताल हो, कोई भी कैंसर क्लिनिक हो, कोई भी, अगर उनको मनोरंजन चाहिए तो हम लोग एक प्रोग्राम ऑर्गेनाइज करेंगे और उनके लिए एक घंटा, डेढ़ घंटा, जो और हमारे इसमें से जो भी टीचर्स अवेलेबल हो, जो भी स्टूडेंट्स हो, सब टैलेंटेड हैं, एक डेढ़ घंटे का प्रोग्राम हम लोग ऑनलाइन करते हैं और उससे जो आशीर्वाद मिलने लगा ना राजेश राजेश जी, ये हम पैसे के साथ तोल ही नहीं सकते इसमें कोई बिजनेस या इसमें कोई कि यार मेरा अकेडमी मैं ये करूँगा तो मुझे वहाँ से स्पॉन्सर मिलेगा तो ऐसा कुछ कर दूँगा, इसमें कोई वो है ही नहीं, कॉम्प्लिकेशन ही नहीं है। आपको चाहिए, आपके आपके पास पेशेंट्स हैं, आपको मनोरंजन चाहिए ना एक घंटे का, मैं दूँगा आपको मनोरंजन।
ಇದ್ಯಾವ ಹಾಡು? Anybody guesses?
Miss Leelavathi ದೋಣಿ ಸಾಗಲಿ ಮುಂದೆ ಹೋಗಲಿ.
Yes, exactly, exactly.
Gangadharam.
Very beautiful.
Thank you, thank you.
Thank you, thank you so much, ma'am. Thank you.
ऐसे शुरू किया हमने राजेश जी, एक साल में हम लोग ऐसे कंडीशन पे पहुँचे कि दिन में एक प्रोग्राम कर रहे हैं हम लोग, एक दिन में एक प्रोग्राम, तो 365 डेज में हम 365 प्रोग्राम्स कर रहे हैं। शायद ज्यादा हो, कम नहीं होगा, 365 से कम नहीं होगा, रोज एक।
एक सवाल सर कि हमने देखा कि कोविड में कोविड में बहुत सारे लोग जो है घरों पे थे, तमाम बड़े-बड़े कोविड सेंटर बनाए गए वहाँ पे थे, और जो जिन लोगों को कोविड हुआ था, कोरोना हुआ था, बहुत ही डिप्रेशन में थे। उस वक्त हमने, जैसे मैंने कुछ वीडियोस देखे आपके, बहुत सारे जो है किस तरह से उन लोगों से आप जुड़े, क्योंकि उस वक्त जुड़ना बड़ा मुश्किल हो रहा था और लोगों तक पहुंचना, कैसे वो उसकी मुहिम शुरू हुई और फिर किस तरह से आप उनसे जुड़े?
शुरू इस तरह हुआ कि मैंने पहले गाना बनाया कि लोगों को प्रोत्साहित करने के लिए, जो हमारे अजीज मित्र हैं अमिताभ भट्टाचार्य, उन्होंने लिखा और मैंने कंपोज किया। पहले गाना बनाया कि हारा नहीं हूं मैं, एक गाना गाया जो सब जगह बजा, लोग प्रोत्साहित हुए। फिर बाद में हमारा जो एस एम ए निर्वाणा के द्वारा हम परफॉर्मेंसेस देने लगे, ऑनलाइन परफॉर्मेंसेस। जैसे कि तो हमने ऐसा किया कि उनका मनोरंजन के लिए हमने एक बड़ा स्क्रीन वहां पर डाल दिया एलईडी स्क्रीन और उनके लिए परफॉर्मेंस किया और आप विश्वास नहीं करेंगे by the end of the performance सारे पेशेंट्स है, सारे डॉक्टर सारे जो नर्सेज जो भी थे वहाँ पर, जो ऐसे एक माहौल में कंटिन्यू वो सब नाच रहे थे और एंजॉय कर रहे थे। मतलब पेशेंट्स जो एकदम सीरियसली इल थे, उठ के एक एक गाना था, मैं, मुझे याद है वो तो गरबा कर रहे थे पूरा हॉस्पिटल में, डोम में वो देख के मतलब लोगों को महसूस हुआ कि यार म्यूजिक का मकसद जो है वो कुछ अमेजिंग है and it can change people. लोगों का, लोगों के जीवन में वो एक ऐसा एक पल लाता है जो हमेशा यादगार है। और ये हमारे लिए भी एक सेल्फिश मोटिव है कि कुछ अच्छा काम कर रहे हैं यार, you know, कुछ तो करो जिसके पीछे एक बिजनेस एजेंडा नहीं हो।
जी बिल्कुल।
You know, हर चीज आप बिजनेस के साथ नहीं तोल सकते। तो ऐसे में निर्वाणा एक प्योर एक थॉट है जो कुछ नहीं, एक इंसान दूसरे इंसान को थोड़े पल के लिए द जॉय ऑफ म्यूजिक देता है, खुशियाँ देता है और उसके जीवन में एक थोड़ा सा शायद बदलाव लाए। हमारे लिए शायद, मेरे लिए कोई बड़ी बात नहीं कि यार मैं तेरे लिए दो गाना गा लिया, मैं तो रोज गाता हूँ, मेरे गाने बहुत पॉपुलर है, मैं घूमता रहता हूँ। लेकिन जो सुन रहा है ना, वो जब समझ में आता है कि Shankar Mahadevan ने आके मेरे लिए एक दो गाना गा के गए यार, उसके लाइफ का एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है शायद। हम लोगों हम लोगों ने अपने आप रियलाइज किया है कि निर्वाणा, Shankar Mahadevan एकेडमी निर्वाणा करने से एक बहुत अलग दुनिया में हम घुस गए, एक अलग ऐसे दुनिया में घुस गए जिसमें समझ में आया कि ये संगीत का जो पावर माँ सरस्वती ने जो दिया है हमको, उसका पावर को हम अलग-अलग वे में यूज कर सकते हैं। लोगों के जीवन में हम तब्दीली ला सकते हैं। We can bring about some happiness, some peace of mind in their lives.
क्योंकि मैं बैठा हूँ इस वक्त Shankar Mahadevan के साथ और अगर कोई गाना ना हो तो फिर अधूरा लगेगा।
जरूर जरूर
और मैं चाहता हूँ कि उसी से रिलेटेड एस एम ए निर्वाणा, उसके लिए जो संगीत आप लोगों ने कुछ ना कुछ जरूर सुनाए।
जरूर। एक तो गाना मैं सुनाऊंगा, चार लाइनें सुनाऊंगा। हमारे एक फिल्म था तारे ज़मीं पर, तो you know तारे ज़मीं पर ऐसा फिल्म था जिसमें हम कहते हैं कि खो ना जाए ये तारे ज़मीं पर। तो देखो इन्हें ये है ओस की बूंदें, पत्तों की गोद में आसमां से कूदे, अंगड़ाई ले फिर करवट बदल के, नाजुक सी मोती हंस दे फिसल के, खो न जाए ये तारे ज़मीं पर। और एक गाना है जो मैं गाऊंगा हमारे देश के लिए, क्योंकि लोग हमारे देशवासी बहुत दुनिया में सभी जगह बसे हुए हैं, जो तो हम अपना देश को हमेशा याद करते रहते हैं। और मेरे एकेडमी के थ्रू तो इंटरनेशनल एकेडमी हो गया है, तो लोग पूरे विश्व में जो लोग हैं उनके लिए ये गाना है। वतन वतन मेरे आबाद रहे तू, है वतन वतन मेरे आबाद रहे तू, मैं जहाँ रहूँ जहाँ में याद रहे तू, है वतन मेरे वतन, है वतन मेरे वतन, तू ही मेरी मंजिल है पहचान तुझी से, तू ही मेरी मंजिल है पहचान तुझी से, पहुंचूं मैं जहां भी मेरी बुनियाद रहे तू, पहुंचूं मैं जहां भी मेरी बुनियाद रहे तू, है वतन वतन मेरे आबाद रहे तू। जय हिंद।
तो ये थे संगीत के जादूगर Shankar Mahadevan जी, जो इसमें निर्वाणा प्लेटफॉर्म पे dil ka langar चला रहे हैं, वो भी संगीत के माध्यम से। और मेरी भी सबसे ही दरख्वास्त है कि अगर आपके पास कोई भी हुनर है, कोई भी कला है, तो उसे आप समाज में बांटें और उन लोगों तक पहुंचाएं, उन लोगों के जीवन में खुशियां भरें जो अकेले हैं, उनमें एक ऊर्जा की ज़रूरत है और उन्हें एक उत्साह की ज़रूरत है। कैमरामैन जावेद के साथ राजेश त्रिपाठी, एबीपी न्यूज़, मुंबई।